Roman Reigns versus Brock Lesnar का मैच summerslam 2022 में हो रहा है, लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच, और ये मैच हो रहा है अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। कहा जा रहा है कि ये roman reigns और brock lesnar का आखिरी मैच है, क्योंकि इस मैच के बाद brock lesnar कभी roman reigns को चैलेंज नहीं करेंगे और roman reigns भी कभी brock lesnar को चैलेंज नहीं करेंगे। सबके दिमाग में एक सवाल है कि summerslam 2022 में कौन जीतेगा, कौन बनेगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताऊं कि summerslam में roman reigns और brock lesnar के मैच में कौन जीतेगा। मैं आपको बताता हूं कि roman reigns और brock lesnar के बीच में कौन-कौन से मैच हुए हैं और क्या है इन दोनों की दुश्मनी की पूरी कहानी और कैसे आज ये दोनों एक दूसरे के इतने खतरनाक दुश्मन बन चुके हैं। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। तो आइए करते हैं वीडियो को शुरू और जानते हैं कि roman reigns और brock lesnar की दुश्मनी की क्या कहानी है। तो ये है वीडियो और इस वीडियो में हम बात करेंगे roman reigns और brock lesnar की दुश्मनी का पहला चैप्टर। 2015 के रॉयल रंबल में roman reigns जीत गए और रॉयल रंबल के विनर बन गए और उसके बाद roman reigns ने wwe चैंपियन brock lesnar को रेसलमेनिया 31 के लिए चैलेंज किया। roman reigns के रॉयल रंबल जीतने के बाद रॉ के बैक स्टेज में brock lesnar और roman reigns का पहली बार आमना सामना हुआ, जहां पर पॉल हेमन ने roman reigns की तारीफ की और roman reigns के बारे में पॉल हेमन ने कहा कि मैं तुम्हारी फैमिली का बहुत बड़ा फैन हूं और अगर तुम्हारा मैच किसी और के साथ होता तो मैं ये डेफिनेटली कह सकता था कि तुम उस मैच में जीतोगे और तुम सामने वाले को जरूर हराओगे, लेकिन तुम्हारा मैच brock lesnar के साथ हो रहा है जिन्होंने अंडरटेकर के स्टिक को तोड़ा है, तो तुम ये मैच कभी जीत नहीं पाओगे और तुम कभी भी brock lesnar को हरा नहीं पाओगे। पॉल हेमन ने तो अपना स्टेटमेंट दे दिया और उसके बाद फाइनली में देखने के लिए मिला रेसलमेनिया 31, जहां पर पहली बार आमने सामने आए roman reigns और brock lesnar. ये मैच काफी ज्यादा अच्छा था, काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग था, हर कदम में ये मैच काफी ज्यादा अच्छा हो रहा था। brock lesnar ने roman reigns को 3-4 F5 लगा दिया, लेकिन तब भी roman reigns हारे नहीं। roman reigns भी बार बार brock lesnar को स्पीयर देते रहे, लेकिन brock lesnar बार बार अपने पैरों पे खड़े होते रहे। इस मैच के आखिर में दोनों बेहोश होकर गिर गए और तभी वहां पर आए mister Money in the Bank Seth Rollins. Seth Rollins ने अपना Money in the Bank cash in कर दिया और इस मैच को बना दिया triple threat match, Roman Reigns versus Brock Lesnar versus Seth Rollins. इस मैच में सेथ रॉलिंस ने roman reigns के ऊपर पिन करवा लिया और सेथ रॉलिंस बन गए wwe चैंपियन। सारी wwe फैंस की उम्मीद वहीं पर खत्म हो गई। सब सोच रहे थे कि या brock lesnar जीतेंगे या फिर roman reigns जीतेंगे, लेकिन इन दोनों में से कोई नहीं जीते, बल्कि जीते सेथ रॉलिंस। इस मैच के बाद roman reigns और brock lesnar कभी भी आमने सामने नहीं आए, लेकिन उसके बाद roman reigns बन गए wwe चैंपियन और roman reigns के टाइटल के लिए हुआ है 30 मैन रॉयल रंबल मैच। इस मैच को जो भी जीतता वो बन जाता रॉयल रंबल चैंपियन और wwe चैंपियन। इस मैच में brock lesnar भी इन्वॉल्व थे, लेकिन brock lesnar को एलिमिनेट किसी और ने किया। roman reigns और brock lesnar का सामना इस मैच में बिल्कुल भी नहीं हुआ। roman reigns भी ये मैच और अपना टाइटल दोनों हार गए और इस मैच के विनर और न्यू wwe चैंपियन बने ट्रिपल एच। उसके बाद ट्रिपल एच के टाइटल के नंबर 1 कंटेंडर के लिए मैच हुआ Roman Reigns versus Dean Ambrose versus Brock Lesnar. इस मैच में दोबारा roman reigns और brock lesnar एक दूसरे के सामने आए और फिर एक बार roman reigns ने डीन एम्ब्रोस के ऊपर पिन करवा के brock lesnar को हरा दिया और ट्रिपल एच के टाइटल के लिए नंबर वन कंटेंडर बन गए। उसके बाद रेसलमेनिया में जाके roman reigns ने ट्रिपल एच को भी हरा दिया और एक बार फिर से wwe चैंपियन बन गए। उसके बाद काफी टाइम बीतने के बाद wwe चैंपियनशिप चला गया स्मैकडाउन में और रॉ के लिए एक नया टाइटल बना यूनिवर्सल टाइटल। उस टाइटल को अपने पास पहले ही रखा गोल्डबर्ग ने और गोल्डबर्ग को हरा के रेसलमेनिया में brock lesnar बन गए यूनिवर्सल चैंपियन। उसी रेसलमेनिया में roman reigns ने भी अंडरटेकर को हरा दिया और brock lesnar के बाद दूसरे ऐसे इंसान roman reigns बने जिन्होंने रेसलमेनिया में अंडरटेकर को हराया है। ये बात brock lesnar को काफी इंप्रेस कर गई और brock lesnar ने roman reigns को एक टाइटल का मौका दे दिया। लेकिन तब उनका वन ऑन वन मैच नहीं हुआ, बल्कि हुआ fatal four way match, Brock Lesnar versus Samoa Joe versus Braun Strowman versus Roman Reigns. इस मैच में brock lesnar ने तीनों को हरा के अपने टाइटल को बचा लिया। लेकिन फिर फाइनली roman reigns और brock lesnar रेसलमेनिया 34 में आमने सामने आ गए। रेसलमेनिया 34 में सबको ऐसा लग रहा था कि roman Reigns finally Brock Lesnar को हरा के न्यू चैंपियन बन सकते हैं और रेसलमेनिया 34 का ओरिजिनल प्लान यही था कि roman reigns टाइटल को जीत जाएंगे और brock lesnar हार जाएंगे। brock lesnar भी यही चाहते थे, लेकिन मिस्टर मैकमैहन ने एन मौके पे ये प्लान को बदल दिया और brock lesnar से कहा कि तुम चैंपियनशिप को रिटेन कर लो और उसके बाद brock lesnar ने अपने टाइटल को रिटेन कर लिया। इस मैच के रिजल्ट से ना brock lesnar, ना roman reigns, ना wwe फैंस कोई भी खुश नहीं थे। और उसके बाद ग्रेटेस्ट रॉयल रंबल में पहली बार brock lesnar और roman reigns का स्टील केज मैच हुआ। इस मैच के रिजल्ट में काफी कंट्रोवर्सी हुआ। इस मैच के रिजल्ट ये होना था कि roman reigns brock lesnar को स्टील केज से तोड़ के बाहर फेंकते स्पीयर देके और brock lesnar बाहर गिर जाते और ऐसे brock lesnar मैच जीत जाते। लेकिन जैसे ही roman reigns ने brock lesnar को स्पीयर दिया तो roman reigns का पैर गलती से फ्लोर को टच कर गया और सारे wwe फैंस ने ये देख लिया कि roman reigns के पैर पहली बार फ्लोर को टच किए और मैच के रूल के हिसाब से roman reigns इस मैच के विनर बन गए। wwe ने मैच का विनर तो brock lesnar को ही बताया, लेकिन उसके बाद रॉ में wwe ने यह कबूल किया कि उनके ऑफिशियल से गलती हो गई है और इस मैच के विनर roman reigns ही थे, तो इसलिए roman reigns को रीमैच मिला summerslam में। summerslam में ब्रॉन स्ट्रोमैन भी वहां पर आ गए और ब्रॉन स्ट्रोमैन ने यह कहा कि roman reigns और brock lesnar के मैच में जो भी जीतेगा मैं अपना मनी इन द बैंक यहां पर कैश इन करूंगा। roman reigns और brock lesnar का मैच शुरू हुआ। brock lesnar नीचे चले गए और brock lesnar ने ब्रॉन स्ट्रोमैन को मारना शुरू कर दिया ताकि जब वो roman reigns को हरा दे तब ब्रॉन स्ट्रोमैन वहां पर आके अपना money in the bank cash in ना कर पाए। brock lesnar ने ब्रॉन स्ट्रोमैन को तो मार दिया, लेकिन उसके बाद जैसी brock lesnar रिंग के अंदर गए roman reigns ने brock lesnar को स्पीयर दिया और roman reigns ने brock lesnar के ऊपर पिन करवा के इस मैच को जीत लिया और roman reigns बन गए यूनिवर्सल चैंपियन। roman reigns ने brock lesnar से यूनिवर्सल चैंपियनशिप जीत लिया, लेकिन उसके बाद हेल इन द सेल में जब ब्रॉन स्ट्रोमैन और roman reigns का मैच हो रहा था तब उसी वक्त brock lesnar रिटर्न आए और brock lesnar ने ब्रॉन स्ट्रोमैन और roman reigns दोनों के ऊपर अटैक कर दिया और फिर इन तीनों का मैच फिक्स हुआ क्राउन ज्वेल में Roman Reigns versus Brock Lesnar versus Braun Strowman universal title के लिए। उसी वक्त सबको ये पता चला कि roman reigns को लुकीमिया हो चुका है और roman reigns इसी वजह से अपने टाइटल को ड्रॉप करके चले गए और तब क्राउन ज्वेल में हुआ Braun Strowman versus Brock Lesnar का मैच। इस मैच में brock lesnar ने ब्रॉन स्ट्रोमैन को हरा दिया और brock lesnar एक बार फिर से यूनिवर्सल चैंपियन। roman reigns को गए हुए काफी टाइम हो गया और brock lesnar भी यूनिवर्सल चैंपियन बने रहे brock lesnar कई अपोनेंट्स के साथ अपना मैच करते हैं। सेथ रॉलिंस सेथ रॉलिंस ने भी brock lesnar को हरा ही दिया और सेथ रॉलिंस यूनिवर्सल चैंपियन बन गए। फिर Brock Lesnar Money in the Bank winner बने और उसके बाद brock lesnar ने सेथ रॉलिंस को फिर आया है। फिर तीसरी बार summerslam में जब सेथ रॉलिंस और brock lesnar का मैच हुआ तो एक बार फिर सेथ रॉलिंस ने brock lesnar को हरा दिया। इस दौरान roman reigns भी वापस आ गए थे और roman reigns चले गए थे स्मैकडाउन में। और स्मैकडाउन में roman reigns की दुश्मनी शेन मैकमैहन और ड्रू मैकिंटायर के साथ शुरू हो गई थी। brock lesnar जब सेथ रॉलिंस से हारते हारते थक गए तब brock lesnar स्मैकडाउन की तरफ गए और brock lesnar ने कोफी किंगस्टन को चैलेंज किया और कोफी किंगस्टन को हरा के wwe चैंपियन बन गए। इतने टाइम तक roman reigns को टाइटल मैच मिला ही नहीं था और brock lesnar के पास टाइटल आ रहा था और जा रहा था। roman reigns को टाइटल का एक मौका मिला जब रेसलमेनिया के लिए roman reigns ने गोल्डबर्ग को चैलेंज किया यूनिवर्सल टाइटल के लिए। सबको लगा कि ये मैच एपिक होने वाला है जब स्पीयर वर्सेस स्पीयर का मैच होगा और सबको ये देखना था कि roman reigns कैसे गोल्डबर्ग को हराते हैं। वैसे इस मैच में तय यही था कि रेसलमेनिया में roman reigns गोल्डबर्ग को हरा के यूनिवर्सल चैंपियन बन जाएंगे। जहां एक तरफ roman reigns अपने यूनिवर्सल चैंपियन बनने की तैयारी कर रहे थे, वहीं दूसरी तरफ ड्रू मैकिंटायर ने brock lesnar को रेसलमेनिया के लिए चैलेंज कर दिया, वो भी wwe टाइटल के लिए। और इसी के बाद आया कोविड नाइनटीन। कोरोना के आने की वजह से roman reigns की पूरी प्लानिंग ही चेंज हो गई। roman reigns ने रेसलमेनिया में फाइट करने से मना कर दिया, ये कह के कि उन्हें लुकीमिया हो चुका है और वो रिस्क नहीं ले सकते। roman reigns ने रेसलमेनिया से बैकआउट कर दिया और गोल्डबर्ग और ब्रॉन स्ट्रोमैन का मैच रेसलमेनिया में हुआ। इस मैच में ब्रॉन स्ट्रोमैन ने गोल्डबर्ग को हरा दिया और ब्रॉन स्ट्रोमैन बन गए यूनिवर्सल चैंपियन। दूसरी तरफ brock lesnar को भी ड्रू मैकिंटायर ने हरा दिया और ड्रू मैकिंटायर बन गए wwe चैंपियन। roman reigns और brock lesnar दोनों ही wwe से चले गए, लेकिन काफी टाइम के बाद summerslam में roman reigns रिटर्न आए और roman reigns ने the fiend और ब्रॉन स्ट्रोमैन दोनों के ऊपर अटैक कर दिया और तब हमें पता चला कि roman reigns अब हील कैरेक्टर में जा चुके हैं और अब roman reigns एक हील सुपरस्टार बन चुके हैं। सबसे शॉकिंग बात यह हुई कि पॉल हेमन भी अब roman reigns के साथ ज्वाइन हो गए और पॉल हेमन और roman reigns को साथ देख के wwe फैंस शॉक में आ गए। roman reigns उसके बाद यूनिवर्सल चैंपियन बने और पॉल हेमन ने भी roman reigns का काफी साथ दिया। Roman Reigns back to back अपने हर अपोनेंट को हराते चले आए और उसके बाद roman reigns बन गए head of the table, tribal chief, undisputed WWE universal champion. Paul Heyman और roman reigns की जोड़ी सबको काफी अच्छी लग रही थी और सबको इस बात का इंतजार था कि क्या होता है जब brock lesnar रिटर्न आते हैं तब पॉल हेमन किसका साथ देंगे, roman reigns का या brock lesnar का। फाइनली सबका ये सपना पूरा हुआ जब roman reigns ने जॉन सीना को हरा दिया और roman reigns अपने विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रहे थे, तभी वहां पर आए the peace incarnate Brock Lesnar और brock lesnar ने roman reigns को यूनिवर्सल टाइटल के लिए चैलेंज कर दिया। ये सब देख के roman reigns भी शॉक में आ गए कि brock lesnar ने रिटर्न आते के साथ उन्हें चैलेंज क्यों किया है। तब roman reigns, brock lesnar और पॉल हेमन का एक सेगमेंट बना और उस सेगमेंट में ये दिखाया जा रहा था कि पॉल हेमन brock lesnar का सपोर्ट करने वाले हैं और पॉल हेमन roman reigns को धोखा देने वाले हैं। लेकिन फाइनली जब क्राउन ज्वेल में roman reigns और brock lesnar का मैच हुआ तो इस मैच में roman reigns ने brock lesnar को हरा के अपने टाइटल को बचा लिया। लेकिन ये बात अभी भी क्लियर नहीं हुई कि पॉल हेमन किसको सपोर्ट करते हैं, roman reigns को या brock lesnar को। दोबारा उसके बाद brock lesnar रिटर्न आए और डे वन के लिए roman reigns को एक बार फिर से चैलेंज कर दिया।
डे वन में roman reigns और brock lesnar का मैच होने वाला था, लेकिन तभी roman reigns को कोविड हो गया और roman reigns डे वन में परफॉर्म नहीं कर पाए। डे वन में brock lesnar को मौका मिला wwe टाइटल के मैच में परफॉर्म करने का और brock lesnar ने wwe टाइटल जीत भी लिया और brock lesnar डे वन में बन गए न्यू wwe चैंपियन। उसके बाद brock lesnar roman reigns की तरफ आए और roman reigns को चैलेंज करने लगे और फिर ये तय हुआ कि roman reigns और brock lesnar का मैच होगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। पहले तो इस मैच के लिए roman reigns ने साफ साफ मना कर दिया और उसके बाद रॉयल रंबल में हुआ roman reigns versus Seth Rollins का मैच यूनिवर्सल टाइटल के लिए और brock lesnar और बॉबी लैशली का मैच wwe टाइटल के लिए, जहां पर एक तरफ roman reigns और सेथ रॉलिंस के मैच में roman reigns डिस्क्वालिफिकेशन की वजह से हार गए, लेकिन roman reigns का टाइटल बच गया। वहीं दूसरी तरफ जब brock lesnar और बॉबी लैशली का मैच हो रहा था तो इस मैच में roman reigns ने brock lesnar के ऊपर अटैक कर दिया और brock lesnar अपने टाइटल को हार गए। इस मैच में पॉल हेमन ने brock lesnar को धोखा दे दिया और ये क्लियर कर दिया कि वो roman reigns के साथ ही रहेंगे। फिर फाइनली brock lesnar गए thirty man Royal Rumble match में और उस मैच के विनर बन गए और brock lesnar ने roman reigns को यूनिवर्सल टाइटल के लिए चैलेंज किया और अपने wwe टाइटल के लिए brock lesnar एलिमिनेशन चैम्बर में गए और एलिमिनेशन चैम्बर जीत के brock lesnar बन गए wwe चैंपियन। और ये तय हो गया कि रेसलमेनिया 38 में होगा roman reigns versus brock lesnar का मैच अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। रेसलमेनिया 38 में सबको ये लग रहा था कि पॉल हेमन roman reigns के साथ धोखा करेंगे, जिसका फायदा उठा के brock lesnar बन जाएंगे new undisputed WWE universal champion, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। roman reigns ने brock lesnar को हरा दिया और roman reigns बन गए undisputed WWE universal champion. WrestleMania 38 में brock lesnar को हराने के बाद roman reigns बन गए अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन। और उसके बाद roman reigns रॉ में आए और roman reigns ने यह कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरे दोनों भाई यानी कि the Usos भी अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियन बने। और उसके बाद द ब्लड लाइन का पंगा शुरू हुआ ड्रू मैकिंटायर, रैंडी ऑर्टन और मैट रिडल के साथ। रेसलमेनिया बैकलैश में इन छहों का मैच हुआ और इस मैच में द ब्लड लाइन ने ड्रू मैकिंटायर, मैट रिडल और रैंडी ऑर्टन को हरा दिया। और उसके बाद फिर स्मैकडाउन में roman reigns ने अपने दोनों भाई यानी कि the Usos को भी बना दिया टैग टीम चैंपियंस। उनकी इस फाइट में रैंडी ऑर्टन इंजर्ड हो गए और आरके ब्रो की टीम टूट गई। और फिर मैट रिडल ने roman reigns को चैलेंज किया अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। स्मैकडाउन में इन दोनों का मैच हुआ और इस मैच में roman reigns ने मैट रिडल को हरा दिया और अपने अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल टाइटल को बचा लिया। मैच खत्म होने के बाद roman reigns माइक पे आए और roman reigns ने कहा कि इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो कि मुझे हरा सके। मैंने wwe के सारे लॉकर रूम में सबको हराया है और अब ऐसा कोई भी नहीं बचा है जो कि मुझे हरा सके और मुझसे ये टाइटल छीन सके। roman reigns अपनी तारीफें कर रहे थे, लेकिन उसके बाद roman reigns को मिला एक जबरदस्त शॉक, क्योंकि वहां पर एक बार फिर से रिटर्न आ गए the peace incarnate Brock Lesnar. Brock Lesnar को देख के WWE fans, Paul Heyman, Roman Reigns तीनों शॉक हो गए। brock lesnar रिंग में आए। brock lesnar ने roman reigns से हाथ मिलाने की कोशिश की और सबको ऐसा लगा कि शायद brock lesnar भी roman reigns के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं। roman reigns ने brock lesnar से हाथ मिलाने की कोशिश की और तभी brock lesnar ने roman reigns को उठा लिया और उन्हें दे दिया F5। और उसके बाद brock lesnar ने जिमी और जे उसोस को भी बहुत मारा और ये हो गया एक बार फिर से रिटर्न आए roman reigns को अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए चैलेंज करने के लिए। और उसके बाद फिर हुआ अनाउंसमेंट के summerslam 2022 में होगा last man standing match Roman Reigns और brock lesnar के बीच में, और ये मैच होगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए, जहां एक तरफ brock lesnar का ये कहना था कि अब मैं वापस आ चुका हूं और अब मैं roman reigns को हराऊंगा और roman reigns से फाइनली ये दोनों टाइटल को जीत लूंगा। और वहीं दूसरी तरफ पॉल हेमन और roman reigns का ये कहना था कि अब वो brock lesnar को फाइनली हरा के अपनी जिंदगी से दफा कर देंगे और उसके बाद इस मैच में brock lesnar को हराने के बाद वो कभी भी brock lesnar के साथ फाइट नहीं करेंगे। roman reigns और brock lesnar का तो सेगमेंट चल ही रहा था, लेकिन उसी के बीच एक हुआ कमाल, और वो कमाल ये था कि austintheory बन गए mister money in the bank, और austintheory ने ये कहा कि वो अपना money in the bank SummerSlam में कैश इन करेंगे। अब चाहे विनर brock lesnar बने या फिर roman reigns, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो वहां पर आएंगे और अपना money in the bank cash in करेंगे। किसी को भी ये भरोसा नहीं है कि austintheory brock lesnar और roman reigns के ऊपर अपना money in the bank cash in कर सकते हैं। roman reigns और brock lesnar दोनों ने austintheory की काफी बेइज्जती की, यहां तक दोनों ने austintheory को बहुत मारा भी। brock lesnar ने austintheory को F5 दिया तो roman reigns ने austintheory के ऊपर अटैक किया और जे और जिमी उसोस ने उन्हें डबल सुपर किक भी मारा। लेकिन अब देखना ये है कि क्या summerslam 2022 में roman reigns और brock lesnar के मैच में austintheory अपने बैक कैश इन करते हैं या नहीं। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि summerslam में roman reigns और brock lesnar के मैच में क्या होगा। देखिए दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि summerslam में roman reigns और brock lesnar के मैच में बहुत ज्यादा चांसेस यही है कि brock lesnar roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल ले सकते हैं, क्योंकि roman reigns को कुछ टाइम की ब्रेक की जरूरत है और वो तब तक ब्रेक के लिए नहीं जा सकते जब तक वो चैंपियन है। तो इसलिए summerslam में brock lesnar roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल टाइटल ले सकते हैं और उसके बाद शायद पूरी ब्लडलाइन मिलके brock lesnar पर अटैक करके brock lesnar को इंजर्ड कर सकती है और फिर वहां पर austintheory आके अपना money in the bank cash in कर सकते हैं। ये summerslam के लिए एक शॉकिंग मोमेंट रहेगा जब austintheory brock lesnar के ऊपर पिन करवा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन जाएंगे। वैसे ये जरूरी नहीं है कि summerslam में ऐसा ही हो। summerslam में जितना हाइप पकड़ा जा रहा है कि austintheory अपना बैक को कैश इन करेंगे ही, शायद ये पॉसिबल ना हो और austintheory अपने बैक को कैश इन कर ही ना पाए और brock Lesnar undisputed WWE universal title के साथ summerslam को छोड़ के चले जाए। brock lesnar और roman reigns की दुश्मनी का ये फाइनल चैप्टर है। उसके बाद काफी टाइम तक brock lesnar और roman reigns का कोई भी मैच हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं कि summerslam में कौन जीते, roman reigns या brock lesnar। और आप लोगों को roman reigns और brock lesnar की पूरी दुश्मनी यानी 2015 से लेकर 2022 तक की कौन सी दुश्मनी सबसे ज्यादा अच्छी लगी है और कौन सा मैच आप लोगों के दिल को छू गया है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। Thank you and good bye.